हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 11th का रसायन विज्ञान का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है नार्मलता तथा शक्ति में संबंध, या इसे हम दूसरे शब्दों में कहें तो हम ये भी कह सकते हैं नार्मलता तथा ग्राम प्रति लीटर में सांद्रता में संबंध। ठीक है, तो इसके हम संबंध देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखते हैं नार्मलता तथा शक्ति कहें या ग्राम प्रति लीटर में सांद्रता कहें में संबंध। ठीक है, तो ये आपको हमें पढ़ना है, ग्राम प्रति लीटर में नार्मलता तथा शक्ति में संबंध हमें पढ़ना है। अब शक्ति को हम क्या कहते हैं, ग्राम प्रति लीटर में सांद्रता भी कहते हैं, तो ये बात आपको पता होगा। ठीक है, तो अब हम इसका दोनों का फॉर्मूला निकालते हैं और इससे हम लोग क्या करेंगे, इसका संबंध स्थापित करेंगे। तो नार्मलता का हमें फॉर्मूला पता होना चाहिए। नार्मलता इक्वल टू होता है, समझिएगा यहाँ पे नार्मलता इक्वल टू होता है विलेय का भार बटे विलेय का तुल्यांकी भार गुणे विलयन का आयतन, और वो भी किसमें, लीटर में। ठीक है, तो ये इसका फॉर्मूला होता है। मतलब नार्मलता इक्वल टू विलेय का भार बटे विलेय का तुल्यांकी भार गुणे विलयन का आयतन होता है। विलयन का आयतन इसका फॉर्मूला होता है नार्मलता का। ठीक है, अब आते हैं शक्ति का फॉर्मूला क्या होता है। ये दो फॉर्मूले हमें पता होना चाहिए। तो सबसे पहले अगर हम शक्ति पे बात करें तो शक्ति का फॉर्मूला होता है विलेय का भार और बटे क्या होता है, विलयन का आयतन, और ये भी किसमें, लीटर में। ठीक है, और ये भी याद रखना चाहिए कि विलेय का जो भार होता है वो ग्राम में होता है और इसका भी विलेय का भार जो होता है वो ग्राम में होता है। तो यदि हम इस पे संबंध स्थापित करें तो इसको हम समीकरण फर्स्ट मान लेते हैं और इसको समीकरण सेकेंड ले लेते हैं। ठीक है, और समीकरण फर्स्ट और सेकेंड की हम तुलना कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, समीकरण फर्स्ट तथा सेकेंड की तुलना करने पर, यदि समीकरण फर्स्ट और सेकेंड की हम तुलना कर देते हैं, इन दोनों की तुलना करेंगे तो हमें क्या पता चलता है। यहाँ से हम देखिए, ध्यान दीजिएगा, यहाँ से विलेय का भार है ग्राम में और विलयन का आयतन है। ठीक है, और यहाँ पे भी क्या है, विलेय का भार है ग्राम में और यहाँ पे भी विलयन का आयतन, मतलब विलेय का भार तो विलेय का भार है और नीचे है विलयन का आयतन, तो इधर भी नीचे में है क्या है, विलयन का आयतन। तो इसका मतलब क्या पता चला कि इतने स्थान को, यहाँ से आप ध्यान दीजिएगा, ये जो हम रेड पेन से यहाँ पे ड्रॉ किए हैं, इनके स्थान पर हम शक्ति रख सकते हैं, क्योंकि यही तो फॉर्मूला, ये जो फॉर्मूला है यही तो यहाँ पे भी है ना, तो हम इनके जगह पर शक्ति रख सकते हैं कि नहीं। तो यहाँ से नॉर्मलता इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, यदि नॉर्मलता इक्वल टू हम क्या लिखें तो क्या हो जाएगा, इनके स्थान पे हम शक्ति रख दे रहे हैं, शक्ति हमने रख दिया, और ये विलेय का आयतन है नीचे, विलेय का तुल्यांकी भार है नीचे, तो हम यहाँ पे लिख देंगे विलेय का तुल्यांकी भार, ठीक है। तो यही जो हमें फॉर्मूला मिला, यही क्या हो निकल गया, नार्मलता और शक्ति में संबंध। नार्मलता यहाँ पे है और शक्ति यहाँ पे है, तो नार्मलता और शक्ति में संबंध पता चला। मतलब शक्ति को यदि हम विलेय के तुल्यांकी भार से यदि भाग देंगे तो नार्मलता हमें निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, नार्मलता और शक्ति में हमें संबंध स्थापित हो गया, रिलेशन हमें निकाल दिया। तो इस फॉर्मूले को आपको नोट्स में रख लेना है, ठीक है। इस जो फॉर्मूले यहाँ पे लिखा गया है इस फॉर्मूले को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और यहाँ पे लिख दीजिएगा आप प्रूव्ड, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको नार्मलता और शक्ति में संबंध अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। तो मैं यही कहूँगा, यदि आपको समझ में आया है और कोई ऐसा भी टॉपिक है जो आपको समझ में नहीं आता है, उसका परिभाषा समझ में नहीं आता है, उसका जो नियम है वो समझ में नहीं आता है, या उसका डेरिवेशन जो है वो समझ में नहीं आता है, तो उस टॉपिक का केवल नाम लिखना है यूट्यूब पर, चाहे वो फिजिक्स का हो chemistry का हो, कोई दिक्कत नहीं है, उसका नाम लिखिए यूट्यूब पर और अंत में हमारे चैनल का नाम लिख दीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगा। वहाँ से जाकर आप चैप्टर उसका अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं। अदरवाइज यदि आप class 11th का फिजिक्स हो, chemistry हो, यदि उसका सीरियसली पढ़ाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया जाएगा फिजिक्स का, chemistry का, इलेवेंथ क्लास का। उस लिंक पर क्लिक करके आप चैप्टर वाइज सीक्वेंस में एक एक करके वीडियो को पढ़ सकते हैं और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं। अदरवाइज यदि आप हमारा सपोर्ट करना चाहें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और जब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।